हेलो स्टूडेंट्स, आज हम E. V. S का इलेवन चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है We Save Water, यानी पानी को सेव हमें कैसे करना चाहिए, कैसे सेव करके उसको रखना चाहिए जिससे हमें कोई लाइफ में परेशानी ना हो। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को वाटर के बारे में थोड़ी सी कुछ और भी चीज़ें बताना चाहती हूँ, जिसे कि आप ध्यान से सुनिए। तो स्टूडेंट्स, आप ये अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारे जीवन के लिए जो है पानी बहुत ही ज़रूरी होता है और हम प्रतिदिन जो है साफ़ पानी जो है पीते हैं। और साफ़ पानी पीने से, पानी को पीने से क्या होता है कि हमारे जो शरीर का हेल्थ होता है वो बिल्कुल हम मतलब हमारा हेल्थ सही रहता है, हम बिल्कुल स्वस्थ रहते हैं। लेकिन आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि बेटा ये पानी आता कहाँ से है, पानी के सोर्सेस क्या हैं, पानी के स्रोत क्या हैं, यानी ये पानी हमको कहाँ से मिलता है, ये आपको जानना भी ज़रूरी है। तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये पानी जो है हमें रेन से मिलता है। जैसे रेन जो है पानी का सबसे ज़्यादा मेन स्रोत है, जिससे कि हमें पानी प्राप्त होता है। अब ये, ये तो आप जानते हो कि वर्षा से हमको पानी मिलता है, लेकिन ये जो है वर्षा होती कैसे है, अब हमें ये भी जानने की ज़रूरत है। तो मैं आपको बताती हूँ कि ये वर्षा कैसे होती है। तो ये वर्षा जो होती है हमारी वाटर साइकिल के द्वारा होती है, वाटर वेपर के द्वारा होती है, जिसे हम वाटर साइकिल कहते हैं। ठीक है, यह एक प्रकृति में, नेचर में जो है यह एक स्वाभाविक क्रिया होती है एक तरह की, जो कि मतलब ये साइकिल चलता है वाटर वेपर का और उससे जो है हमको पानी मिलता है। तो सबसे पहले आप इस वीडियो में देखिए, दिखाया गया है इस वीडियो में कि पानी जो है देखते हैं ना आप, समुद्र में, महासागरों में पानी जो है क्या है, हम देखते हैं अक्सर कि भरा हुआ होता है। लेकिन अब देखिए ये नदियाँ जो होते हैं, ये समुद्र जो होते हैं, इसमें जो पानी भरा होता है, तो सूरज की किरणें जो होती है इन इस पानी पर पड़ता है, समुद्र पर और महासागरों के पानी पर जो है पड़ता है। और जब सूरज की किरणें पड़ती हैं तो उससे जो है पानी क्या होता है, हीट होता है, गर्म होता है पानी। और पानी जब गर्म होता है तो इसमें से देखिए कि वाष्प, वाष्प के रूप में जो है पानी जो है वेपर के रूप में ऊपर के तरफ धीरे-धीरे बढ़ने लगता है।
और जब यह ऊपर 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 पानी बढ़ता है तो ये एक ड्रॉपलेट्स का रूप ले लेता है, यानी छोटे छोटे जो है ड्रॉपलेट्स हो जाते बन जाते हैं जो कि काले बादल के रूप में हो जाते हैं। और साथ में हवाएँ भी चलती हैं, तो क्या होता है कि हवाओं के चलने से ये जो छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स ड्रॉपलेट्स होते हैं, जो काले काले बादल होते हैं, ये जो है पहाड़ों की तरफ हवाएँ जो है चलती हुई जाती हैं। और वहाँ से क्या होता है, वो जो काला बादल होता है वह उस उन पहाड़ों पर वर्षा के रूप में बड़ी बड़ी बूंदें बनकर नीचे के तरफ गिरती हैं। क्योंकि जब छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स ड्रॉपलेट्स जो होते हैं वो जब ठंडे हो जाते हैं तो बड़ी बूंदें बन जाती हैं और बड़ी बूंदों का जो वज़न होता है वह आसमान में जो है बादल अपने में ऑब्ज़र्व नहीं कर पाता है, तो वह नीचे के तरफ हैवी होकर गिरने लगती हैं, जो कि वर्षा का रूप धारण कर लेती हैं। और उन पहाड़ों पर से पानी जो है देखिए धीरे धीरे कैसे नदियों में, ये नदियों में या महासागरों में आता है और फिर यही क्रिया वापस शुरू हो जाती है, जिसे हम वाटर साइकिल कहते हैं। ठीक है, तो आप ये मुझे उम्मीद है कि आप तो ये चीज़ समझ गए कि वर्षा होती कैसे है। लेकिन एक बात और, मैं नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि वाटर प्रॉब्लम, हमें जो है पानी की भी प्रॉब्लम बहुत होती है और ये पानी की प्रॉब्लम जो होती है अक्सर हमें समर के सीज़न में होती है। समर के सीज़न में जानते ही हैं कि बहुत गर्मी पड़ती है, लेकिन अब ये प्रॉब्लम होती है तो क्यों होती है कि जब बारिश बहुत ही कम मात्रा में होती है तब हमें इस प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। और क्या इसके कारण है वाटर की प्रॉब्लम और क्यों होती है? वाटर की प्रॉब्लम जो होती है इसलिए भी होती है कि हम वनों की कटाई करते हैं, हम जंगलों को आजकल क्या करते जा रहे हैं, नष्ट करते जा रहे हैं, ख़त्म करते जा रहे हैं, जिससे कि हमें पानी की प्रॉब्लम हो रही है। यानी इससे जो है बारिश नहीं हो रहा है और हमारे जो है सारे जो वन हैं, सारे जो जंगल हैं वो ख़त्म होते जा रहे हैं। और क्या होता है, समर के सीज़न में आपने अक्सर देखा है कि पॉन्ड्स जो तालाब होते हैं इनमें से है जो पानी बिल्कुल सूख जाता है और पानी जो है बहुत दूरी दूरी मात्रा, बहुत दूर दूर जगह पर हमको देखने को मिलता है, जिससे कि हमें पानी की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो ये होते हैं वाटर प्रॉब्लम्स हमारे। लेकिन नेक्स्ट पॉइंट हमारा देखिए दिया हुआ है सेविंग सेविंग वाटर। तो अब इसमें बताया गया है इस टॉपिक में कि हमें पानी को सेव कैसे करना चाहिए, सुरक्षित उसको बचाकर हमें कैसे रखना चाहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताती हूँ आपको कि जैसे आप सुबह में ब्रश करने उठते हैं तो आप जाके टैप चालू कर दिए और टैप जो है वो रनिंग में है और आप ब्रश कर रहे हैं, तो बताइए वो आप क्या कर रहे हैं, पानी को वेस्ट कर रहे हैं। तो इसलिए आपको पानी जो है वेस्ट नहीं करना चाहिए, टैप को आपको बंद करके आपको ब्रश करना चाहिए। इसके बाद है हम जब पानी, जैसे कि हम स्कूल जाते हैं, अपने बॉटल्स वगैरह में पानी ले जाते हैं और फिर हम कुछ बचा के लाते हैं पानी, तो हमें उसको ज़मीन पे ऐसे ही नहीं गिरा देना चाहिए। क्या करना चाहिए उसको, हमको पौधों में दे देना चाहिए, पौधों में डाल देना चाहिए उस पानी को। इसके बाद है जैसे हम नहाते हैं तो क्या करते हैं, हमें कभी शावर का यूज नहीं करना चाहिए, हमें टैप को खुला करके उसके नीचे बैठ के नहीं नहाना चाहिए। हमें जो है हमेशा बकेट या मग मग यानी जग का भी यूज करना चाहिए अपने नहाने के लिए। हमें शावर से और जैसे हम जब टैप को रनिंग में कर देते हैं तो वो पानी वेस्ट होता है, तो हमें इस तरह से पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए, पानी को हमें सेव करना चाहिए। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, जैसे कि अगर हम स्टोर करने वाले कुछ, मतलब स्टोरिंग वाटर, पानी को स्टोर करने के लिए कुछ हमारे पास कंटेनर्स होते हैं, जैसे कि बकेट होते हैं, मटके होते हैं, टैंक होते हैं, ये सब हमारे क्या होते हैं, ये स्टोर करने वाले, पानी को स्टोर करने के लिए कंटेनर्स होते हैं, जिसे कि हम यूज किए गए हैं, यूज कर, यूज करते हैं। और देखिए इस पिक्चर में जो है ये दिखाया गया है। तो आपके भी घरों में ये सब कंटेनर्स होंगे जिसे कि आप अच्छी तरह से देखे होंगे और जानते होंगे कि जिसमें पानी आप स्टोर करते हो। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है रीयूजिंग वाटर, यानी हम पानी को रीयूज़ कैसे करते हैं। रीयूज़ का मतलब कि किसी पानी को यूज करो और फिर उसके बाद, जैसे मैं एग्जांपल के थ्रू आपको समझाती हूँ। जैसे देखिए, मान लीजिए कि आपने फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को वॉश किया, लेकिन वॉश करने के बाद आप क्या करते हो, उस पानी को बाहर गिरा देते हो, नाली में ऐसे ही गिरा देते हो। आपको वो पानी जो है नाली में नहीं गिराना चाहिए, वो पानी जो है आपको पौधों में वापस डाल देना चाहिए। इससे क्या हो गया, आपके दो काम हो गए, यानी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स भी धुल गए, साग सब्जियाँ भी आपके घर की धुल गई, और उसके बाद आपने अपने पौधों की उससे सिंचाई भी कर दी, तो आपके हो गए ना, यूज़ हो गए वाटर, ठीक है। तो इसे हम रीयूजिंग वाटर बोलते हैं। इसके बाद और नेक्स्ट उदाहरण मैं आपको देती हूँ एग्जाम्पल, जिससे आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि देखिए, आप क्या करते हैं, आप कपड़े को, क्लॉथ्स को घर में वॉश करते हैं, आपकी मदर वॉश करती हैं, और उसको बाद, उसके बाद क्या करते हैं, वो जो वॉश करते हैं जब कपड़े और कपड़ों को जब हम खंगालते हैं पानी में, तो हमारे पानी जो हो जाते हैं वो गंदे हो जाते हैं, तो हम उसको ज़मीन पर यूँ ही बाथरूम में अपने गिरा देते हैं, लेकिन हमें गिराना नहीं चाहिए। उससे हमको क्या करना चाहिए, बल्कि घर के फर्श की सफाई करनी चाहिए। इससे क्या होता है, ये भी हमारे दो काम एक साथ हो गए, यानी कपड़े के कपड़े भी धुल गए और घर की फर्श की सफाई भी हो गई। तो इस तरह से जो है, मतलब देखिए, कभी हम हाथ पैर कभी धुलते हैं तो वो भी पानी गंदा हो जाता है और फिर हम उसको गिरा देते हैं, तो उस पानी को हमें टॉयलेट में गिरा देना चाहिए। तो इस तरह से बहुत से ऐसे तरीके हैं जिसके माध्यम से हम पानी को रीयूज़ कर सकते हैं। हमें पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए। इस चैप्टर में जो है मोस्ट जो है पानी को मतलब पानी के बारे में यही बताया गया है। Okay, thank you students.